तो welcome back to my channel. आज मैं आपको नारियल के लड्डू सिखाने जा रही हूँ। शुरू करने से पहले एक बात बताना चाहती हूँ, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे लाल बटन को प्रेस करें तो मेरे और भी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने 2 नारियल को ले लिया है, इसको ग्रेट करके रखा है। और ये जो परिमाप है 2 नारियल के हिसाब से 250 ग्राम गुड़ एंड 250 ग्राम चीनी। आप पूरा गुड़ लेके भी बना सकते हो। और मुझे चाहिए थोड़ा सा सरसों का ऑयल, और ये है छोटी इलायची का जो अंदर जो दाना होता है बीज, वो लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो अभी आप देख सकते हो मैंने दो नारियल लेके इसको तोड़ के रख दिया है। अभी आपको दिखाएंगे कैसे मैं इसको ग्रेट कर रही हूँ। तो आप देख सकते हो मैं यहाँ पे नारियल को ग्रेट कर रही हूँ। अगर आपके पास ऐसा दा हो तो आप इसका इस्तेमाल कीजिए, या तो आप मिक्सी में भी इसको बना सकते हो। तो आप देख सकते हो नारियल जो है पूरा मैंने ग्रेट करके रख दिया है।
अभी आप देख सकते हो एक बड़ा सा कढ़ाई ले लिया है और सारे ग्रेटेड कोकोनट जो है वो डाल देंगे। अभी डालेंगे 250 ग्राम गुड़, अभी डालेंगे 250 ग्राम चीनी, अभी डालेंगे छोटी इलायची का दाना या बीज। अभी इसको हाथों के सहायता से अच्छे से मिक्स करेंगे। तो आप देख सकते हो सारे इंग्रेडिएंट जो है वो कोकोनट के साथ अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अभी इसको पकाएंगे।
अभी आप देख सकते हो मैंने गैस को जो है ऑन कर दिया है और अभी 5 मिनट तक इसको हाई फ्लेम में पकाना है, फिर 15 से 20 मिनट तक इसको लो फ्लेम में पकाना है, क्योंकि ये बहुत जल्दी नीचे से लग जाता है। अगर बहुत आंच बढ़ा के आप पकाओगे तो आपका ये नारियल का जो मिश्रण है वो जल सकता है। और आपको क्या करना है, चम्मच से ये मिश्रण को हिलाना है। बाद में आप हाई फ्लेम से जब लो फ्लेम कर दोगे तो इसको 5 मिनट गैप में भी आप हिला सकते हो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। 15 से 20 मिनट तक इसको ऐसे ही पकाना है। तो आप देख सकते हो कि मेरा मिश्रण जो है वो कढ़ाई पे थोड़ा चिपक रहा है, तो ये ऑलमोस्ट रेडी ही हो गया है। अभी क्या करेंगे, इसको जो है टेस्ट करेंगे कि इससे ये मिश्रण से नारियल के लड्डू जो है वो अच्छे से बनते हैं कि नहीं। तो चलिए इसको टेस्ट कर लेते हैं। तो अभी आप देख सकते हो एक प्लेट में मैंने सरसों के ऑयल लगा के रखा है। अभी इसमें जो है मिश्रण को मैं डाल दूंगी थोड़ा सा और डाल के देखूंगी हाथ में लेके कि नारियल के लड्डू जो है वो पक रहे हैं या नहीं, या बन रहे हैं या नहीं। तो आप देख सकते हो हथेली में थोड़ा सा ऑयल लगा के फिर मिश्रण को हाथ में लेके ऐसे गोल राउंड राउंड करके आप नारियल के लड्डू जो है वो बनाइए। तो आप देख सकते हो मेरा नारियल का लड्डू जो है थोड़ा सा और मिश्रण जो है थोड़ा सा और पकाना चाहिए। तो मैं यहाँ पे 5 से 7 मिनट तक इसको पकाऊंगी। तो आप देख सकते हो मैं यहाँ पे कंटिन्यूअसली जो चम्मच से ये मिश्रण को हिला रही हूँ। ये आप करते करते आपको एक आइडिया आ जाएगा कि कैसा टेक्सचर होना चाहिए। तो आप देख सकते हो मेरा मिश्रण जो है वो रेडी हो गया है, एकदम नाड़ू बनाने की एकदम सूटेबल हो गया है। तो चलिए नाड़ू जो है बना लेते हैं। तो आप देख सकते हो मैंने सारे मिश्रण को जो है वो ऑयल लगे हुए प्लेट के ऊपर बिछा दिया है, क्योंकि ऑयल इसीलिए लगाना पड़ता है, नहीं तो नीचे से नारियल का जो मिश्रण है वो चिपक जाता है बहुत जल्दी, इसीलिए इसको ऐसे रखना पड़ता है। तो आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा जो मिश्रण है वो बन गया है और मैंने इसको प्लेट में रख दिया है। तो अभी हाथ हथेली पे थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल लगा के मिश्रण को हाथ में लेके गोल गोल राउंड करके आप इसको नाड़ू को बना लेंगे। तो आप देख सकते हो पहले से मैंने बहुत सारे नाड़ू जो है बना के रख दिए हैं।
आप देख सकते हो कि मेरा नारियल के लड्डू जो है बन के एकदम रेडी हो गया है। ये बहुत ही यम्मी है और बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत अच्छा लगता है और इस विंटर पे तो इसका मज़ा ज़रूर उठाइए। तो ये रेसिपी आप घर पे बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कैसा लगा। अगर मेरे चैनल आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए आप नीचे लाल सब्सक्राइब बटन पर प्रेस करें तो मेरे वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहेंगे। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.